Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends, देखिए, आग 27 मर्च के दिन बिहार फायर मन का पेपर था और 27 मर्च में जो फॉस्ट चिप्ट का पेपर हुआ है, friends, उसका एक्जाम कम्प्लीट हो गया है और हमारे पास जो है कोस्टन पेपर एक्जाम के बाद आया हुआ है, ठीक है? तो यहाँ पर जिनोंने भी अपना एक्जाम दिया हुआ है, वो लोग अपना एंसर की मिला लेंगे बिल्कुल करेक्ट एंसर मैं बताऊंगा, टोटल 100 कुस्टन है हमारे पास चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को पहले लाइक कर दीजेगा, फिर इसको सेयर तो करना ही आपको, प्लीज सेयर भी कर दीजेगा देखें फ्रेंट्स, पहला प्रशन पुछा गया था यहाँ पर, आप लोग बताईएगा कि क्या यहीं प्रशन था हिंडी मैं प्रशन को पढ़ूँगा मैं, हमारे सौर मंडल के किस ग्रह को लाल ग्रह के रूप में जाना जाता है सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, कि हमारे दिवाला जो बिहार फारमेन की तैयरी कराई गई है उसमें से मैक्सिमम कोस्टन आया है, जो लोग हमारे चैनल के माध्यम से सुरू से लेकर लाश्ट तक पढ़े हैं, वो लोग जानते होंगे मैं प्रूफ भी दूँगा जिनको अगर प्रूफ चाहिए उनको, ठीक है, चलिए, हमारे सौर मंडल में किस ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है, तो यह मंगल ग्रह को कहा जाता है, यह मैंने यह नहीं बताया है, यह मंदारी से आप लोग बताएंगे उसके बाद देखे, यह वाला कोस्टन भी, उस्तम न्याले के मुखने अधिस को उसके पद से आटाया जा सकता है, तो यह महाभीयोग की प्रक्रिया के द्वारा, उप्सन नमबर A, जिन्होंने भी लगाया है, राइट अंसर हो जाएगा, यह भी कोस्टन मैंने कराया वहाँ मैं नहीं बोलूँगा, जो कोस्टन मैं कराया हूँ, वह मैं आपको बताऊंगा, तो देखे, सबसे इसका जो, इसमें से उप्युक्त अंसर हो जाएगा, वह हो जाएगा, सू विक्सित, सीचाई प्रनाली, उसका बद अगला प्रस्ण देख लीजेगा, कि भारत का उपराश्टपती बनने का नियुंतम आयू, यह सभी लोग कराते हैं, मैंने भी कराया है, 35 यह हो जाएगा, उसका बद के के सिवन अध्यक्स थे, तो यह इसरो के अध्यक्स थे, वर्तमान में इसरो के अध्यक्स नहीं है, यहाँ थे लगाया है, ठीक है, चले, उसका बद देखेगा कि भारत की प्रतम महिला राश्टपती कौन थी, तो यह स्रीमती प्रतिभादेवी पार्टिल जी थी, आप्सन नमबर B हो जाएगा, राजिंदर सेतु किस नाधी परिस्तित है, यह कोस्टन मैंने कराया है, गंगा नाधी परिस्तित है, आप्सन नमबर A के बदलने के दर को कहते हैं, तो इसको बल कहा जाता है, राइट अंसर आप्सन नमबर C हो जाएगा, उसका बाद देखेगा, एक आयत का छेतर पर निकालने का सुत्र, तो लंबाई गुना चौन आई होता है, फ्रेंस वीडियो को सेयर कर दीजेगा, उसका बाद देखे, निमन में से कौन से युकती, विदूत उर्जा को यांत्रिक उर्जा में परिवर्चित करता है, ये कोस्टन मेरे द्वारा कराया गया है, ये विदूत मोटर, इसका राइट अंसर हो जाएगा, विदूत मोटर, उसका बाद देखे, निमलिखित को में किसको सीध करने क्या सकता होती है, तो थिवरम को यानि की परमे को, उसका बाद कोस्टन नमबर 14 देखेगा, पूरा कोस्टन है, वन बाई वन करके विल्कुल से, धानान की रशनाय किस भासा में है, तो यहां ब्रज भासा में है, उसका बाद देखे, I waited for him until he came हो जाएगा, उसका बाद अंग्रेजी में प्रश्ण पॉंड लिजेगा, raw materials and money in hand are called, कार्यसील पुंजीन को कहा जाता है, उसका बाद यह अंतराष्टी सक्षारता दिवस, यह प्रश्ण मैंने कराया है, यह 8 सितंबर की दिन मनाया जाता है, उसका बाद next question हमारा कि the book origin of species was written by, यह भी question कराया गया है तो यह Charles Darwin के द्वारा, उसके बाद देख लिदेगा, विस्व के सबसे बड़े cricket stadium मोटेरा का नाया नाम के रखा गया है, तो friends यहा नरेंद्र मोदी stadium रखा गया है, उसका बाद देखेगा, यह भी question मेरे द्वारा कराया गया है, उत्तरी तथा उत्तरी पस्तिम भारत में च पादन का साधन क्या है, बताई राइट अंसर इसका क्या हो जाएगा, तो friends यह स्तरम हो जाएगा, ठीक है, चलो उसके बाद देखेगा कि अगनी का विसेशन सब्द है, यह आगने होता है इसका विसेशन, उसके बाद देखेगा देश के परतम महिला निरवाचन आयुक्त कौन थी, यह भी कोस्तन मेरे दराव कराया है, इनका नाम है VS. रामा देवी, ठीक है, जो लोग हमारे चैनल के माधम से पढ़े हैं, उनको पता होगा, उसके बाद नेक्स्ट कोस्तन देखेगा कि सामयवाद का सरपर्थम परियोकी इस देश में हुआ था, यह कोस्तन दो त कि तुलना में सावकार के द्वारा वसुली जैने वाली ब्यास दर्ज होती है, यह बहुत ही हाई होती है, मच हाईयर, बहुत अधिक, ऑप्सन नुबर D राइटन सर इसका हो जाएगा, उसके बाद देखेगा कि जल के अनुओ की गती जब चैनात्मक परगा में जिली के द वस्तुए काली हो जाती है, क्योंकि उन पर, क्योंकि उन पर बताएए, सिल्वर सलफाइड की परद चड़ जाती है, ठीक, ऑप्सन नुबर D हो जाएगा, उसका बाद कि हीरो सीमा कभीता की रसना किसने की है, बताएए फ्रेंट्स, तो यह अग्ये की है, सचिजानन्द, ह इरहनन वात्सायन अग्ये, उसके बाद लोकतंत्र की अंतिम सत्ता नहींत होती, यह प्रश्ण में द्वरा कराया गया है, यह जनता होती है भारत की समिधान में, मैय उर्भंज ये भी मैने कराया है, यह लौव एस के लिए फेमस है, मैय उर्भंज खान, ठीक है, मैय कोशन देखेगा कि बस्तर आंदोलन में किसकी बोविका प्रमुक थी, तो यह गुंडा धूर की थी, जिन्हों नहीं भी लगाया है, उनका राइट अंसर हो जाएगा, उसके बाद देखेगा, प्रतेक परमे संख्या, एक वास्तिविक संख्या होती है, उसके बाद देखे कि अमिर्का के स्वतंतरता संग्राम के नेता कौन थे, यह थे वासिंग्टन, जो कि अमिर्का के प्रतम राष्टपती बने थे, जॉर्ज वासिंग्टन, तो ऑप्सन नमबर डी, राइट अंसर, जिन्हों नहीं भी लगाया है, राइट अंसर हो जाएगा, उसके बाद दे देखेगा कि 15 सताबदी में कौन से बैपारी सबसे पहले हिंदी चीन आये थे, यह कोस्टन क्या मैंने नहीं कराया है, पुर्दगाली आये थे, ठीक है, चलिए, उसके बाद नेक्स्ट कोस्टन देख लीजेगा, कि एसिया का सबसे सवक्से गाउं किस सराज मिस्तित है, त उसका नाम क्या है, तो मालिंग लॉंग इसका नाम है, ठीक है, यह मेघाले में है, उसके बाद नेक्स्ट कोस्टन देखेगा, कि अलक नंदा नदी भागी रती नदी से मिलती है, यह भी मेरे द्वरा कराया गया है, कहां पर, तो यह देव प्रियाग में, उसके बाद जलवायू है यह क्या मैंने नहीं करा ब्हारत की जलवाय और भारत में इस परकार का वन पाय जाते हैं तब मैंने आपको बता था कि भारत की जलवायू ुष्ण करण ये मौंसूनी जलवायू है तो option no c right answer इसका हो जाएगा देखे जो मैं बात बताता हूं उसको भी ध्यान से सुनना होता है ऐसा नहीं मैं कोस्टन बता दिया आप लोग टिक लगा एक्जाम में चले हैं बोलेंगे यार कुछ नहीं आया था ऐसा नहीं होता है आपको उसका नहीं है यह हर्मोन इंसुलीन है मैंने बता है और यह अगनासे से स्रावित होता है उसका बढ़ाद बर्फ पानी कि उत्पादन के लिए आउस्सक्या है तो यह भूमी है श्रम है और भौतिक पुंजी है और सी हो जाएगा यह और भी दोनों उसका बाद देख लिजाएगा कि निमन में से कौन भारत के उपवप्रधान मंत्री नहीं रहे हैं तो इसमें से एच एन बहुगुना नहीं रहे हैं बाकी सभी लोग भारत की उपवप्रधान मंत्री रहे हैं उसका वाद देखे भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी जिल मैंने भी कराया है यह आपका हो जागा जिल जमू कस्मीर में है प्रतिध्वनी सुनाई देती है यह भी मैंने बत हो जाएगा उसका बबंध कालिंदी कूल कदम की डारन मेरे खांकित को कहा जाता है um सब्सक्राइब करता है यहां पर देख लिजेगा उनमुख का समुख नहीं होगा ठीक है उनमुख का विमुख होगा तो यह गलत दियागा बाकि सभी जो है उनत्ती का विलूम आउनत्ती होता है होता है यहां पर देख लिएक का समुख का समुख होता है यहां समुख दिया गई यह गला थह तो आप शैको यह कौन करता है तो RBI करता है ठीक है Reserve Bank of India करता है उसका बढ़ देखें निम्लिकित में से भारी महसीनों के उप्ये गुहितू सनेहक कौन सा है यह कुस्तन ग्रेफाइट मैंने कराया था न कि सनेहक के रूप में इसका इस्तमाल किया जाता है उसका बढ़ देखेगा कि she returned home and opened the door त चुद्रांत मैंने बताया था न कि चुद्रांत सबसे लंबा भाग है तो यहां पर देखें चुद्रांत दिया गया है उसका बाद next question देख लिजेगा कि वस्तू सब्द का बहुबचन वस्तूय हो जाएगा यह वाला वस्तूय इस तरह से जिन्होंने भी लगाया है उनका कहा जाता है तो इसको हिमादरी कहा जाता है अगला question देख लिजेगा कि next question है हमारा हाँ यह वाला देखें दिख्षा फ्रॉम गुरुदास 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 से दिख्षा किसने लिया था तो यह फ्रेंट्स चिट्वर की रानी थी इनका नाम ज्ञाला रानी था यानि कि रानी ज्ञाली ठीक है option number D जिन्होंने भी लगाया है right answer हो जाएगा the sound came from the room from हो जाएगा यहाँ प पर्तिपादित किया था यह प्रश्ण कराया गया है तो केपलर के नियम द्वारा ठीक है उसके बाद देख लेजेगा कि बेली कोज का मतलब क्या होता है इसका मतलब लडाकू होता है तो लडाकू का मिलते है जूलत सब्द्द एग्रेसिव हो जाएगा यहां पर उसका ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंट्स नेक्स्ट कोस्टन हमारा है देखे 66 नंबर कि प्रती हजार पूर्सों की पूर्सों पर महिलाओं की संख्या कहलाती है तो फ्रेंट्स यह लिंगा अनुपात कहा जाता है यह भी कोस्टन कराया गया है उसका बदिके पूछा गया प्रशन है सभी बच्चों को प्रारंबिक सिख्छा देना नेक्स्ट कोस्टन देखेगा कि यदि दो कुन एक दूसरे के पूरक हो तो प्रतिक कुन क्या होगा एन एक्यूट एंगल होगा यानि कि एक निउन कोन होगा ठीक है चले उसका बद नेक्स्ट कोस्टन देख लिजेगा कि सौरसेल बनाने लिए यह बीप्रशन कराया गया है कौन सा पाधार तो सिलिक उनका अगला कोस्टन देखेगा मोली एक रूपान्त्रित क्या है तो फ्रंस यह जड़ है यह हो जाएगा रूट है ठीक है चले उसका बद दिखेगा कि he and I खाले नेक्स्ट कुस्टन देखिए उसके बद अगला कुस्टन देख लिजेगा कि भारत में है कली बताया था मैंने कल वाली वीडियो में कि बहुत अलिये ब्यवस्ता है उसके-बाद नेक्स्ट कुस्टन देख लिजेगा अगला कुस्टन है फ्रेंड्स हां कि the book was read by her ठीक है तो C reads the book हो जाएगा option number D इसका correct answer हो जाएगा उसका बदे कि एक ब्रिक्ष की हत्त्य कवित्य के रसनाकार कौन है बताए तो ये कूर नरायन है option number D हो जाएगा right answer उसका बदे किस समुह में सभी रात के परवाच्य सब्द है तो रातिरी रजनी और निसा option number D जिन्हों नहीं भी लगाया है उनका बिल्कुल correct answer हो जाएगा उसका बदे कि टिसको की अस्थापना क्या मैंने नहीं बताया है तो साथ सी बिहार हो जाएगा कि 1907 में जमसिद्धी टाटा दोरा टिसको की अस्थापना कहा की गई थी उसका बाद next question देख लिजेगा कि 2011 के जन्गनक अनसर भारत वर्समा दिक्तिम जन्संक्य घनतों तो ये बिहार का सबसे ज़्यादा जन्संक्य घनतों है ये भी कराया है सबसे कम और नाचल का है उसके बाद देखिए ये question इसका answer आप लोग निकाल लीजेगा ठीक है उसके बाद next question देख लिजेगा है कि कल ही मैंने कराया था कि और वाईवे स्वसन में glucose का भी खंड़ है देखिए यहां कल मैंने और वाईवे स्वसन कराया था और आज देखिएगा यहां प्रश्ण में वाईवे स्वसन पुछा गया है ये भी बैताया था मैंने कि glucose का भी खंड़तन जो होता है उसके पस्चात क्या प्राप्त होता है तो देखिए कारबन डेक्साइड और जल और उर्जा ATP के रूप में प्राप्त होता है तो उप्सन नबर C हो जाएगा उसके बद अगला कुस्चन देख लिजएगा नेक्स्ट कुस्चन है हमारा कि अंतराष्टी नियाले का मुख्याल है तो नीदरलंड के दोहेग में है ये भी कराया गया प्रश्ण है उसके बद इके भूगोल सिखना कठीन है जोकरफी इस डिफिकल्ट तू लर्न अप्सन नबर B राइट अंसर हो जाएगा उसके बद नेक्स्ट कुस्चन देख लिजेगा की नैटरोजन गेस का वाइमंडल में कितना प्राइशज था सभी गेसियों का जब मैंने प्राइशध बताए था तो नैटरोजन का बताए था अक्सीजन का बताए था 48% हो जाएगा उसका बद गेगा जीवन के बाद कारयों में शिक्या का लाव है यहां पर प्रप्रश्ण को फिर से पढ़ लिजा अंगरेजी में तो कि कटा हुआ है यहां से विचीज नॉट नहीं है ठीक है तो इसमें से देखें नहीं जो हैगा स्वास्त सिवाव का कोई विकास नहीं यह हो जाएगा बिल्कुल है पढ़ाई का संबंद उससे उसका बाद के ग्रीक इंवेडर्स इन इंडिया विर फॉलोड बाई दसक अंड हूंस तो ऑप्सन नॉबर भी हो जाएगा इसका उसका बाद देखेगा कि रासानिक परिवर्तन का उधार नहीं यह भी बताया गया दूद का खटा हो है रवी फसल नहीं है रवी फसल नहीं है बताइये गांत Sayru राईटन सर इसमें से क्या हो जाएगा जवार हों जवार जवार जो है यह खरीफ फसल है उसके बाद देखलीजेगा कि एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है यह प्रिव्यस एयर का प्रश्न है यहएए मानावदिक संगठन है और सी राइटन सर हो जागा लंदन में इसका है यह भी कोस्टन में कराया हूं उसके बाद नेक्स्ट कोस्टन देख लिजेगा कि वार्दोली सत्यागरा में मुख्य भूमिका किसन निभाई है तो सरदार बल्ला भाई पटेल ने निभाई थी उसका बाद कि GDP कई वार मैंने बता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोड़क्ट यानि कि सकल घरेल उत्पाद GDP करतात पर पुझा गया है उसका बाद कि अल पर बेरुजगारी तब होती है जब लोग अपनी छमता से कम काम करते हैं या फिर यहाँ पर अंग्रेजी में देख लिजेगा कि वर्क आर वर्किंग लेस दैन वर्ट इज आर कैपैबल डूइंग ठीक है तो यह अप्शन नबर सी इसका राइट अंसर हो जाएगा उसका बाद नेक्स्ट कुस्टन देख लिजेगा कि यह जो कुस्टन है कि वेर डेड़ संतोस यादा गोफोर और कॉलेज एजुकेशन तो यह कहां गई थी महरानी कॉलेज जैपूर में गई थी ठीक है तो जैपूर हो जाएगा इसका राइट इंसर उसका बाद 93 नंबर देखिए भारत में पहला भूमिगा त्रेलवे दुनिया में पहला भूमिगा त्रेलवे कल वाली की परसो वाली वीडियो में कराया था कि लंद घटना ने राष्क्रवाद कि उधारना को जनम दिया था मैंने नहीं बता था फ्रेंच रिवालूशन ठीक हे फ्रांस की करान्थी और विश्मिल्ल 11 Semile船 कौन से वादियंत्र बजाते हैं विश्मिल् 497 नबर को देखिलीजेगा कि देश का प्रतावनागरिक कोन होता है त देख लिए प्रतम विश्विद का तातकाली कारण क्या नहीं बताया हूं पॉस्टिलिया के राजकुमार फॉर्डिनेंड का वोष्णिया में हत्या ओप्सन नंबर भी राइट अंसर हो जाएगा ठीक है वोष्णिया के राजधानी सेरे जों में हत्या वीडियो को लाइक कर दीजेगा और फ्रेंड्स प्लीद इसको सेर कर देजएगा और फ्रेंड्स प्लीद इसको सेर कर दीजागा